एक्सरसाइज 2.3 का क्वेश्चन नंबर 5 है हम लोग के पास, और इसमें क्या कह रहा है, Sally plants 4 saplings in a row in her garden. Sally अपने बगीचे में एक ही लाइन में 4 छोटे पौधे को लगाती है। The distance between two adjacent saplings is three by four metre. तो एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी जो है वो इतना मीटर है, three by four metre. Find the distance between the first and the last sapling. तो फिर पहले पौधे से लेके आखिरी पौधे तक उन सब की दूरी कितनी होगी, मतलब कितना डिस्टेंस की आवश्यकता पड़ेगी, तो उसी डिस्टेंस को हमें निकालना है। तो सॉल्व करते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर 5 में यहाँ पे मैंने एक ड्राइंग बना लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सैपलिंग्स है, सैपलिंग मतलब छोटा पौधा। यहाँ पे फर्स्ट है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, और पहले से दूसरे के लिए कितनी दूरी की आवश्यकता पड़ता है, एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी की आवश्यकता पड़ता है थ्री बाय फोर मीटर। तो यहाँ पे थ्री बाय फोर मीटर हम लिख लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक उतना ही पड़ेगा थ्री बाय फोर मीटर, और फिर यहाँ से यहाँ तक लास्ट फोर्थ सैपलिंग्स तक जो है थ्री बाय फोर्थ। तो कितना हो गया, थ्री बाय फोर्थ जो है वो 3 बार, मतलब इतना को हम अगर 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें वो टोटल डिस्टेंस प्राप्त हो जाएगा जो 4 सैपलिंग्स को लगाने में ज़रूरत पड़ेगा। तो इसी को हम लोग सॉल्व करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे लिख लेते हैं डिस्टेंस बिटवीन, यहाँ पे मैंने लिख लिया है डिस्टेंस बिटवीन टू सैपलिंग्स, दो सैपलिंग, दो सैपलिंग के बीच की दूरी कितनी है, थ्री बाय फोर मीटर। तो फिर चारों सैपलिंग्स के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, रिक्वायर्ड डिस्टेंस, ठीक है, आवश्यक डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, required distance, required distance among 4 saplings, चारों सैपलिंग्स के बीच की दूरी कितनी होगी। तो यहाँ पे ये जो नंबर है थ्री बाय फोर मल्टीप्लाई हो जाएगा 3 से। अगर हम 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो जो नंबर हमें मिलेगा वही इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये ऊपर में ही है, इसका मतलब है कि ये है, ठीक है। अभी मैं बतलाता हूँ, यहाँ पे three by four into three by one इस तरह से है। इस तरह से ये कटने वाला है नहीं, ये ऐसे इस तरह से कटेगा है नहीं। तो यहाँ पे क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन हो गया, नाइन बाई फोर। तो यहाँ पे मिक्स फ्रैक्शन में इसको चेंज कर लेते हैं, फोर टू जा एट हो गया, एट यहाँ से एट निकल गया तो वन बचा, वन हो गया, और यहाँ पे भी नीचे में बच गया फोर, मतलब two and one by four metre.
रिक्वायर्ड डिस्टेंस की आवश्यकता, जो डिस्टेंस की आवश्यकता पड़ेगा वो इतना हो गया। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे हम लोग। एक्सरसाइज 2.3 का क्वेश्चन नंबर सिक्स है हम लोग के पास और इसमें कह रहा है Lipika reads a book for one and three by four hours every day. Lipika एक किताब को रोज़ाना इतना घंटा पढ़ती है। She reads the entire book in six days और वह उस पूरे किताब को छः दिनों में ख़त्म कर देती है पढ़ के। How many hours in all were required by her to read the book. तो फिर पूरे किताब को पढ़ने में उसे कितना समय लगा, तो उस टाइम को निकालना है इसमें। तो आइए हम लोग सॉल्व करते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो चीज़ें दिया हुआ है reading time of every day, मतलब रोज़ाना पढ़ने का समय जो है वो कितना लगाती है, one hour and three by four hours. और यहाँ पे finish time of a book, एक किताब को समाप्त करने का समय उसका कितना है, सिक्स डेज, छः दिनों में वो एक बुक को समाप्त कर देती है। तो फिर टोटल टाइम वो कितना लेती है पढ़ने के लिए, टोटल टेकन टाइम। तो ये जो है इसको हम इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें इसका आंसर मिल जाएगा। तो फर्स्ट में दिया हुआ है one and three by four into six, छः दिनों में एक दिन में इतना समय लेती है तो छः दिन में कितना समय लेगी, तो इसी को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। सबसे पहले हम इसको बराबर करेंगे तो बराबर करते हैं, फोर वन जा फोर और थ्री सेवन हो गया, सेवन बाई फोर इंटू हम यहाँ पे सिक्स करते हैं, नीचे में वन कर लेते हैं। अब यहाँ पे कोई कट रहा है तो काट देते हैं, इसको काटते हैं, टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, ये कट गया, इसके बाद कटने वाला नहीं है। सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हो जाएगा, यहाँ पे हो गया ट्वेंटी वन और यहाँ पे हो गया नीचे में ओनली टू। अब यहाँ पे इसको मिक्स फ्रैक्शन में हम लोग चेंज कर लेंगे क्योंकि कटेगा नहीं, तो फाइनली क्या आ जाएगा टू, तो टू वन जा टू हो गया और ये बच जाएगा तो इसका मतलब है कि जीरो हो जाएगा। टू टेन जा ट्वेंटी हो गया तो ट्वेंटी यहाँ से निकल गया तो वन बच गया। अब यहाँ पे वन और नीचे में जो टू है वही रह जाएगा, मतलब इतना आवर्स लगेगा तब जाके एक किताब वो कंप्लीट करेगी, ten hours, ten and half hours. तो यही इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलेंगे।